कभी देखा है कि किसी ने अपना परिवार छोड़ कर गरीब परिवारों के साथ तोहार मनाया हो अगर नहीं तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि साथ समुंदर पार से आकर पंजाब में एक NRI ने दिवाली का तोहार मनाया है हम बात करने जा रहे हैं पिछले 19 सालों से केनाडा में रह रहे है परमजीत पंबा की जिन्नोंने कुछ समय पहले केनाडा में रहते हुए भी पंजाब की मिट्टी को याद रखते हुए अपने भतीजे के शाहदी ओटो रिक्षा में बारात ले जाकर एक नई मिशाल पेश की थी और लोगों से दहे जनाल लेने की अपील की थी लेकिन इस बार उन्होंने एक नई मिशाल पेश की है केनाडा के पले बड़े उनके बेटे ने जिसकी जानकारी देते हुए एनाराई परमजीत पम्मा ने बताया कि जब से उनके बेटे ने अपनी होश संभाली है तब से दिल की एक तमन्ना थी कि वे पंजाब जाकर पंजाब के रीती रिवाजों के हिसाब से तो हार मनाए और उनको भी इस बात का बड़ा गर्व महसूस हो रहा है कि उनका बेटा भी पंजाब से जुड़ा हुआ है उन्होंने बताए कि जौदतर देखने को मिलता है कि जो बच्चे बाहर के देशों में पले बड़े हैं वे पंजाब की तरफ देखते नहीं है जिसके लिए उनके माबाप को भी मजबूरन पंजाब से मुहूं ओरना पड़ता है लेकिन उसको इस बात की भी बहुत खुशी महसूस हो रही है कि उनका बेटा पंजाब के रिती रिवाजों के साथ अभी भी जुड़ा हुआ है और आज वे पंजाब आये तो सबसे पहले उन्होंने गरीब परिवारों के बच्चों के साथ दिवाली का तोहार मनाया और उनके बेटे ने पंजाब का ये तोहार गरीब बच्चों के साथ मना कर बहुती खुशी महसूस हो रही है इस मौके पर परमजीत पम्मा ने कहा कि जितने भी पंजावी बाहर के देशों में अपनी रोजी रोटी के लिए गए हुए हैं उनको भी विंति करते हैं कि वे अपने बच्चों को पंजाब के साथ जोड़े और उनको पंजाब ज़रूर लेकर आए ताकि पंजाब और तो देहां कनेडियन बड़े थे तो जाने जाके लोगानु पुल जांदे तो यह वीज साल तो गया पर्मझी जी तरबंठी पाहीं पाहिए चोंभी अधार्या अजवी आया अचे चेता अउर्पोंने दॉड़ी सेलिब्रेट कीती है स्लंप अरियेच स्लंप एरियेच छोटे बच्चे नार पर्मजीत ना बेटा जड़ा कनेडियन जंपल उन्ने आके इस मित्तीनन सांज पाई है शानू बहुत खुशी है पर्मजीत ने जडे इनानू सखाया विए इस मित्तीन आपा सांज पूणिया बहुत का तुक्तिक तो ना दे जाके चुली आड़ जन्दी एक भी अशी कनेडियन जद कि वे इत्थे जम्में पड़े इत्थो दे कहें हुंदे यह तो दर ले ने तका दी पूंड़ी इतर ले भी पुले जाते हैं अज सानु बहुत खुशी है परमजीता भी तनवाद करते हैं वी जीने अपन सिंकी रिपोर्ट